Hello traders, welcome back to my YouTube channel Trading Call Traders. आज आपके लिए फिर से लेके आ गए हैं चार से पाँच इंट्राडे स्टॉक्स जो कल के लिए रहने वाले हैं, जिनमें कल एक बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। तो उसकी पूरी डिटेल एनालिसिस करके हम लोग देख रहे होंगे किस तरीके से हमारी एंट्री बनेगी, क्या क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं, साथ में किस तरीके का प्राइस एक्शन अभी हमारा स्टॉक शो कर रहा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो ये आपके लिए रहने वाली है। और उसके बाद अपने उन स्टॉक्स के एनालिसिस को भी हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे जो कल वाली वीडियो में मैंने आपको दिए हुए थे, जिनमें हमें आज ट्रेड करना था, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, कहाँ पे ट्रेड को नहीं करना है। ठीक है, तो आज का दिन काफ़ी अच्छा दिन था, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला था, तो उसकी भी एनालिसिस बाद में देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। ट्रेडर जो सबसे पहला स्टॉक है जो कल के लिए रहने वाला है, जिसमें एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, वो है हमारा सन फार्मास्यूटिकल्स का। इसकी फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स अभी यहाँ पे लगी हुई हैं। इसकी अगर एनालिसिस की बात की जाए ट्रेडर्स, तो जो नीचे वाला जोन बना हुआ है बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट जोन बना हुआ है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार काफ़ी अच्छे से सपोर्ट फेस किया हुआ है। और जो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी एक रेजिस्टेंस लाइन बनी हुई है। इन दोनों लेवल्स को मिला के अभी इसने बहुत ही अच्छा एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बनाया हुआ है। अभी इसकी फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स लगी हुई हैं, तो एनालिसिस अपनी फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स लगा के कर रहे हैं और जब इसमें ट्रेड कर रहे होंगे तो वहाँ पर हम अपनी फाइव मिनट टाइम फ्रेम में से कन्वर्ट कर लेंगे। और उसके बाद कोई भी अगर अच्छी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक्स इस वाले ट्रेंड लाइन के ऊपर या इस वाले जोन के नीचे क्लोजिंग देती है तो वहीं पे हमारी एंट्री एक्टिवेट हो जाएगी और इसलिए हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें हमें देखने को मिल सकता है। तो होप आप इसकी एनालिसिस को समझ गए होंगे, बहुत ही बेसिक एनालिसिस है और स्टॉप लॉस एंड टारगेट के लिए आप प्रीवियस वीडियोस प्रेफर कर सकते हैं, वहाँ पे काफ़ी अच्छे से मैंने डिस्कस किया हुआ है, तो आप उसको भी रेफरेंस ले सकते हैं और काफ़ी अच्छे से इसमें प्रॉफिट बना सकते हैं अगर कल इसमें कोई भी ब्रेकआउट आता है तो। तो चलिए अब देख लेते हैं अपना दूसरा स्टॉक जो कल के लिए रहने वाला है, वो है हमारा कोटक महिंद्रा बैंक का। इसमें जो ऊपर वाला जोन है बहुत ही अच्छा एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार काफ़ी अच्छे से रेजिस्टेंस प्रोवाइड कराया हुआ है। साथ में नीचे वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी एक सपोर्ट लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार बहुत ही अच्छे से सपोर्ट प्रोवाइड कराया हुआ है। इन दोनों लेवल्स को मिला के इसने बहुत ही अच्छा एक काइंड असेंडिंग ट्रायंगल बनाया हुआ है। तो इसमें भी ऊपर या नीचे किसी भी साइड कोई भी ब्रेकआउट आता है तो वहाँ पे हमारी एंट्री एक्टिवेट होगी, इसलिए हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। इस पर भी ध्यान रखता है कि हमारी फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स लगी हुई हैं, बट अपन जो ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे होंगे वो फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक्स लगाने के बाद कर रहे होंगे। वहीं अपने तीसरे स्टॉक की बात करें ट्रेडर्स, वो है हमारा सीमेंस इंडिया लिमिटेड का। इसमें जो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी रेजिस्टेंस लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार काफ़ी अच्छे से रेजिस्टेंस प्रोवाइड कराया हुआ है। साथ में जो नीचे वाला जोन है बहुत ही अच्छे से एक सपोर्ट जोन बना हुआ है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार रेजिस्टेंस फेस किया हुआ था, अभी यहाँ से मल्टीपल टाइम सपोर्ट फेस कर चुका है। तो इन दोनों लेवल्स को मिला के इसने बहुत ही अच्छा एक काइंड डिसेंडिंग ट्रायंगल बनाया हुआ है। तो इसका भी ऊपर या नीचे किसी भी साइड ब्रेकआउट आता है तो पहले अपनी कैंडलस्टिक्स को फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चेंज करेंगे, उसके बाद इसमें एंट्री लेंगे और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें भी देखने को मिल सकता है। तो चलिए अपना चौथा स्टॉक देख लेते हैं ट्रेडर्स, जो कल के लिए रहने वाला है वो हमारा डाबर इंडिया लिमिटेड का। इसमें भी फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स लगी हुई है, ऊपर वाली टेल लाइन बहुत ही अच्छी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लाइन, नीचे वाला जोन बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट जोन। इन दोनों लेवल्स को मिला के बहुत ही अच्छे तरीके से इसने अभी डिसेंडिंग ट्रायंगल बनाया हुआ है। तो इसमें भी प्रीवियस स्टॉक्स की तरह जिस किसी भी साइड ब्रेकआउट आएगा हमारी एंट्री एक्टिवेट होगी और इसलिए हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें देखने को मिल सकता है। तो पे हम चारों स्टॉक की एनालिसिस को आप समझ गए होंगे। बाकी आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, कोई डाउट क्वेश्चन क्वेरी वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो चलिए अपने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के स्टॉक की एनालिसिस को देख लेते हैं। ट्रेडर्स अगर बात करें अपने उन स्टॉक्स की जो कल वाली वीडियो मैंने दिया हुआ था जिसमें हमें आज ट्रेड करना था, तो आज का दिन काफ़ी अच्छा दिन रहा, कोई ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली, फिर भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिले। जो सबसे पहला स्टॉक था वो था हमारा रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का। इसमें आज बहुत ही बम्पर प्रॉफिट आज हमें देखने को मिला हुआ था। आप देख पा रहे होंगे क्लियरली दूसरी कैंडल में यहाँ पे हमारी इसमें एंट्री एक्टिवेट हुई थी। एंट्री के बाद इसमें क्या था ट्रेडर्स, ऊपर की साइड एक बड़ा मूव देखने को मिला। जिस तरीके से कल वाली वीडियो में हमने इसकी एनालिसिस की हुई थी, मैंने आपको बताया भी हुआ था कि हम लोग एनालिसिस बता रहे हैं उस हिसाब से हमें एंट्री लेनी है, तो सिमिलरली उसी तरीके से हमारी इसमें एंट्री एक्टिवेट हुई और उसके बाद पहला दूसरा दोनों टारगेट बहुत ही आराम से देखने को मिल गए। आप फर्दर लेवल्स के लिए भी ट्राई कर सकते थे, दूसरे टारगेट का जो ब्रेक तक काफ़ी अच्छा था और अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके ऊपर कर सकते थे, बट मैंने इसमें यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया था क्योंकि इसमें ऑलरेडी वन साइडेड मूव बहुत ही अच्छा देखने को मिल चुका था। तो ये ट्रेड काफ़ी अच्छी रही। जिस तरीके से जो भी लेवल्स हम लोगों ने डिस्कस किए थे एग्जैक्ट वैसे ही लेवल्स इसमें हमें देखने को मिले, तो काफ़ी प्रॉफिटेबल ट्रेड रही ये वाली। मैं अपनी दूसरी स्टॉक की बात करें जो कल आपको दिया गया था वो था हमारा कोटक महिंद्रा बैंक का, ठीक है। तो इसमें कोई भी ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुई थी, अब ये कल के लिए भी रहने वाला है, तो इसमें ना कोई प्रॉफिट और ना ही कोई लॉस देखने को मिला। वहीं जो तीसरा स्टॉक था वो था हमारा डाबर का, इसमें भी कोई ब्रेकआउट नहीं देखने को मिला था पहले टाइमिंग में, लास्ट में जाके यहाँ पे ब्रेकआउट आया भी था बट तब तक बहुत ज़्यादा लेट हो चुका था, इसलिए इसमें भी कोई ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुई थी। वहीं चौथे स्टॉक की बात करें जो कल आपको दिया गया था वो था हमारा सीमेंस इंडिया लिमिटेड का, ये भी कल के लिए रहने वाला है, इसमें भी किसी भी साइड कोई भी ब्रेकआउट हमें देखने को नहीं मिला था ट्रेडर्स, ठीक है। तो ये चारों स्टॉक थे जिनमें से सिर्फ एक ही स्टॉक में हमारी ट्रेड एक्टिवेट हुई थी, उसमें भी काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हमें देखने को मिला। होप है आपने भी इसमें काफ़ी अच्छे से ट्रेड की होगी, आपको भी काफ़ी बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला होगा। तो ट्रेडर्स ये चारों स्टॉक जो कल दिए गए थे उनकी एनालिसिस है, बाकी जो कल के लिए रहने वाले उनकी एनालिसिस को भी हमने डिस्कस कर ही लिया है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you traders.